आज आपके पड़ोसी जो आपके आपके बड़े साथ china है, साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने आज एक आर्टिकल लिखा है और उन्होंने मिन्नतें की हैं आपकी कि आप अपना हाउस इन इन ऑर्डर करें, खुदारा हमने बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट पहले कर रखी है, ये डबल गेम बंद करें।
Pakistan के अंदर एक शख्स को कत्ल कर दिया गया, एक मॉब ने, उसने कोई बात की।
एक आदमी को पैगंबर साहब से कंपेयर करने के लिए एक मौलाना को लिंच कर दिया गया। अगर ऐसा ही रहा, पहले भी बहुत लिंचिंग हो चुकी है, अगर ऐसा ही रहा तो क्या आपको लग रहा है ये जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट आप मंगवा रहे हैं?
अगर मैं आपसे ये बिल्कुल रिकॉर्ड पे बता दूं, 1980 से आज तक हमारा जो ग्रोथ रेट है वो न सिर्फ भारत से कम रहा बल्कि बांग्लादेश से भी कम है और श्रीलंका से भी कम है।
आपका सिर्फ india का दरवाजा बंद नहीं है, भारत का दरवाजा बंद नहीं है आपके साथ, वो शेक हैंड नहीं करना चाहता। आज china भी चीखा है, उनका उनका फॉरेन मिनिस्टर भी यहाँ आके चीख रहा है कि ये डबल स्टैंडर्ड बंद करो, ये अपनी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बंद करो, हमारे पैसों के जो पिज्जे बनाए हैं, जो सारा कुछ किया है, उनको भी कुछ ठीक करो, कुछ तरस करो हम पे।
हिंदुस्तान टाइम्स कह रहा है China supports Pakistan on Kashmir and Bilawal provokes India again in presence of Chinese foreign minister.
Again in presence of Chinese FM.
जो जयशंकर साहब ने जिस तरीके से किया, वो उनकी भी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स और Pakistan की भी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स दोनों इस बात का तकाजा कर रही थी कि ये दोनों मुल्क इस वक्त एक दूसरे से दूर ही रहें।
सारी दुनिया डिजिटल india और स्पेस टेक्नोलॉजी और सैटेलाइट है, हमारी जेआईटी के आसपास बकरियों का घेरा है। आप कंपेयर कर रहे हैं।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस वक्त china के फॉरेन मिनिस्टर Pakistan में मौजूद है एक बायलैटरल मीटिंग के लिए, जिसमें वे Pakistan के फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो और अफ़गानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर से मुलाकात किए हैं। और दोस्तों china के फॉरेन मिनिस्टर ने बिलावल भुट्टो के सामने ही Pakistan को खरी खोटी सुनाई है। पहले तो उन्होंने कहा है कि Pakistan को अपना घर ठीक करना चाहिए और अपने देश में स्टेबिलिटी लानी चाहिए। इसके बाद उन्होंने Pakistan को हिदायत देते हुए कहा कि Pakistan जल्द से जल्द अपना डबल स्टैंडर्ड्स को भी ठीक करे, जहां वे एक टेररिस्ट को अच्छा बताते हैं तो दूसरे टेररिस्ट को ख़राब बताते हैं, जिसके वजह से Pakistan में भी स्टेबिलिटी नहीं आ रही है। और पाकिस्तानी टेररिस्ट आए दिन china के लोगों को ठोक रहे हैं जो Pakistan में काम कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों पाकिस्तानी मीडिया हैरान और परेशान है कि उसका हिमालय से ऊंचा और शहद से मीठा और समुंदर से गहरा दोस्त भी Pakistan की क्लास लगा रहा है। तो चलिए दोस्तों इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं।
आज Pakistan का एक वाहिद स्ट्रेटेजिक पार्टनर है china. उनके फॉरेन मिनिस्टर, आपको पता है, एक ट्राइलेटरल मीटिंग के सिलसिले में Pakistan आए थे। उन्होंने ये कह दिया है कि डू मोर, डबल स्टैंडर्ड्स बंद करो ये दहशतगर्दी के मामले में, और जो सही है उसको सही कहो, गलत को गलत कहो।
अब तारड़ साहब और दूसरा उन्होंने ये भी कह दिया कि आप अपना घर ठीक करें, आप सारे आपस में लड़ रहे हैं और हमसे बाहर से मदद मांगते हैं, पैसे मांगते हैं। आपने जो महंगाई की हुई है, इन्फ्लेशन है, ये जो सारा कुछ है, ये आपकी लड़ाइयों की वजह से है। तो तारड़ साहब बेसिकली तो वो जिसे कहते हैं ना पंजाबी ज़- ज़ुबान में अगर कहीं गली मोहल्ले में बैग बंदा का ਬੰਦੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਬਣੋ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, तो असल में तो चाइनीज उनको ये पंजाबी आती नहीं है, लेकिन चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर कह तो यही रहा था कि ਬੰਦੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਬਣੋ, ਛੱਡ ਦਿਓ ਚਵਲਾਂ।
Pakistan एक दुकान है, Pakistan एक दुकान है, चीजें बिक रही हैं, बेचते हैं, कभी दहशतगर्दी बेची, कभी अपना प्रॉक्सी वार किसी की खेली, मर्सनरीज बने, डॉलर बनाए। लंदन में प्रॉपर्टियां क्या ख्याल आपने वो फ्री बना ली? आप इतने इंटेलिजेंट है कि आप हर जगह, हर कैपिटल के अंदर आपके महल खड़े हैं। अब होता क्या है कि आप इस तरह करते हैं कि दो जूतों का सौदा किया और जूता एक देते हैं तो वो चीखते हो, कहते हैं दूसरा जूती भी रखो थे, असल पैसे देते हैं। अब आपने अमेरिका को बेचते रहे, अमेरिका हमेशा do more इसलिए कहता रहा है कि आप पूरा डिलीवर नहीं करते रहे और डबल गेम खेलते रहे उनके साथ, उनसे इंटेलिजेंस शेयरिंग करके दूसरी पार्टी को शेयर करते रहे, बताते रहे, उनके पास प्रूफ है इन चीजों के। अब china से आपने 26 बिलियन डॉलर उनका ले लिया है और उनके आपने पिज्जे बना लिए तो उनका हक बनता है। वो कहते हैं भैया हमने पैसे दिए हैं यार, डिलीवर इट। ये do more कहना गलत है, ये इसकी डेफिनेशन ही गलत है। Do more वो कहते हैं ਸਾਡੇ ਹੱਕ ਇੱਥੇ, ਸਾਡੇ ਪੈਸੇ ਇੱਥੇ ਰੱਖੋ ਟੇਬਲ ਤੇ। This is what it is. आपने बेचा है Pakistan तो पूरा दो भाई। पहले अमेरिका भी यही कहता रहा, आज china भी ये कह रहा है। Do more तो ये होता है रिक्वेस्ट हो, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो। Do more तो होता है आप एलाइज हो। Do more तब होता है आपने उनसे पैसे ना लिए हो, आपने बेचा ना हो। वो कहते हैं सामने रख, लिस्ट दी सी, ये लिस्ट पूरी करो, ये है do more. Do more नहीं है, do more तो आपने इन्वेंट किया लफ्ज। वो कहते हैं ਭਾਈ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਜੇ ਰੱਖੋ ਇੱਥੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਇੰਨੇ ਅਟੈਕ ਕਰਵਾਣੇ ਨੇ, आपका आपका मशहूर है वो, आप अटैक करते जाएं हम मजम्मत करते जाएंगे, ये, ये आपके माजी है इसका। तो फिर उसमें आप ये do more वाला नहीं है, वो अपना कहते हैं भाई आपने सौदा किया था, बेचा तुमने, तुमने सी पैक के जरिए बेचा है Pakistan, आप सामने रखो हमारे। वो कहते हैं ये सारा कुछ होना है, अब ये बंद करो। बल्कि मैं जाती तौर पर बता रहा हूँ, हमारे चीफ साहब होके आए हैं, उन्होंने कोई खास आके ये तो नहीं बताया, लेकिन मुझे नजर आ रहा है कि इस दफा आपने अगर चाइनीज की हिफाजत ना की तो अगली दफा Chinese Army आके अपने प्रोजेक्ट्स को खुद अपनी हिफाजत करेगी। ये भी मैं बता रहा हूं आपको। उसकी वजह यह है कि इतना आसान नहीं है कि बिलियंस डॉलर्स आप खा के डकार भी ना मारो। It is not possible. Chinese won't accept it. American accept कर जाते, चुप कर जाते, Chinese won't do it. Chinese, China की हिस्ट्री बड़ी खतरनाक है और चाइनीज आर वेकिंग अप। जो जो इस वक्त उनके प्रेसिडेंट शी है वो इंपीरियल china का ख्वाब देख रहे हैं, इंपीरियल china.
They are interested in flexing their muscles.
आप इस वक्त फंसे हुए हर तरफ से, तो मतलब Pakistan, what does Pakistan has to offer to India? मतलब india क्यों करेगा, मतलब ये भी तो है।
मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर एक पेशेंट बाईपास सर्जरी के लिए आईआर में पड़ा हो और आपको उसके कॉस्मेटिक सर्जरी की फिक्र हो, जिस तरह हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब इस वक्त किंग चार्ल्स की जा चुके हैं, और दूसरा मेरा ये क्वेश्चन ये था कि बिलावल भुट्टो साहब भारत गए थे तो वहां क्या, जिस तरह डीप स्टेट के, आप डीप स्टेट की बात कर रहे हैं, क्या वो इस पोजीशन में थे कि वहां कुछ चीजें वो हासिल कर सकते? क्या वो कुछ अल्फाज इस्तेमाल कर सकते थे? दो चार चीजें उसमें मैं और, और ऐड करना चाहूंगा। एक तो आपके डीप स्टेट के पीछे से प्रेशर, दूसरा दोनों मुल्कों के अंदर इलेक्शन होने वाले हैं, क्या वो जयशंकर साहब अफोर्ड कर पाते थे कि कोई खुल के बात करते? नहीं। तो इन सर्कमस्टांसेस में जब आपके, आपका पेशेंट ब्लीडिंग हो रही है, बाईपास सर्जरी के लिए आईआर में पड़ा है, आप इस वक्त 40% इन्फ्लेशन रेट है वहां पे, श्रीलंका को आप क्रॉस कर चुके हैं इन्फ्लेशन में, अफगानिस्तान की करेंसी आपसे बेहतर परफॉर्म कर रही है, इन सर्कमस्टांसेस जी मैं यही कहना
तो क्या करते सर, फिर क्या करते, मतलब कहते कि ठीक है फिर हम पड़े हुए आईसीयू के अंदर, तो हम आईसीयू में ही बैठे रहेंगे, हम जो है कुछ करें नहीं।
नहीं, नहीं आपने पीछे नहीं, माजी माजी में भी आपने कई मीटिंग्स जो है बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स, जिस तरह बाइडन साहब की मीटिंग थी, आपने वर्चुअल उनको अटेंड किया है। इस वक्त अगर देखा जाए तो आपके, मैं एक थोड़ा सा रेफरेंस देना चाहूंगा, आज आपके पड़ोसी जो आपके, आपके बड़े साथ china है, साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने आज एक आर्टिकल लिखा है और उन्होंने मिन्नतें की हैं आपकी कि आप अपना हाउस इन, इन ऑर्डर करें, खुदारा हमने बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट पहले कर रखी है, ये डबल गेम बंद करें, किसी एक तर, एक, एक डायरेक्शन पे चलें। इस वक्त आप फॉरेन पॉलिसी लेस हैं, आप इस वक्त दुनिया आप पे एतमाद नहीं कर रही है। आप कभी मरासले पे चले जाते हैं, फिर वहीं पे आप पे लाबियां हायर कर लेते हैं, फिर वहीं आपने कहा है खलील जादे की ट्वीट को आप सर आंखों पे बिठा देते हैं, कभी आप ब्रैड शर्मन के पास चले जाते हैं, कभी आपने पहले अर्ज किया कि अमेरिका सुलह कराए इनकी आपस में। तो इस वक्त क्या अमेरिका इंटरेस्ट लेगा, आप इंटरेस्टेड है या नहीं?
नहीं।
कि आज मेरे मादरे मिल्लत को एक और ठेस पहुंची है, आज मेरे मादरे मिल्लत को एक और ठेस इसलिए पहुंची है कि दुनिया देख रही है कि यहां क्या पक रहा है, किस डायरेक्शन पे जा रहे हैं। वो दरवाजे बंद, पहले ही आपके दरवाजा कोई भी नहीं खुला इस वक्त। आपका सिर्फ india का दरवाजा बंद नहीं है, भारत का दरवाजा बंद नहीं है आपके साथ, वो शेक हैंड नहीं करना चाहता। आज china भी चीखा है, उनका, उनका फॉरेन मिनिस्टर भी यहां आके चीख रहा है कि ये डबल स्टैंडर्ड बंद करो, ये अपनी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बंद करो, हमारे पैसों के जो पिज्जे बनाए हैं, जो सारा कुछ किया है, उनको भी कुछ ठीक करो, कुछ तरस करो हम पे ऊपर। वो चीखे आके। और आज इन सरकार, अमेरिका ने तो वैसे ही मैंने आपको कई दफा अर्ज किया है, अमेरिका अब आपसे बात करेगा भारत से इजाजत लेकर।
तो आप देख सकते हैं कि अमेरिका आपका, आपके साथ कितना अच्छा चल रहा है। हाँ, तीस हजार डॉलर महीने का अगर आप CIA chief, station chief hire, hire कर लें तो वो चंद लोगों की ट्वीट्स करा सकता है, इससे ज्यादा आगे नहीं जा सकता। अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी का आप हिस्सा नहीं है, you have become irrelevant, irrelevant. अब बल्कि इररेलेवेंट नहीं है, क्वेश्चन मार्क है। उनके अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी के ऊपर सबसे बड़ा दाग इस वक्त फॉल ऑफ काबुल है, बल्कि वो ये समझते हैं इस वक्त रिपब्लिकन खासकर कि उस फॉल ऑफ काबुल में आप, आपने उनको धक्के दिए हैं, आप उस, आप एक बायस बने हैं, आपने उनको धोखा दिया है, आपने उनको बैक स्टैब किया है। तो इन सर्कमस्टांस अंडर गिवन सर्कमस्टांसेस आप देख रहे हैं कि आप, आ, आप, आप कहां जाएंगे। मैं, मैं, मैं समझता हूं उन चंद पाकिस्तानियों में से हूं जो ख्वाहिश करता है, पाक, जो कहता है डिजिटल Pakistan बने।